हेलो दोस्तों, welcome to English for all. आज हम पढ़ेंगे the Sower और इस पोएम को लिखा है Victor Hugo ने। Victor Hugo एक फ्रेंच पोएट थे और मैं आपको बता दूं कि इनकी इस पोएम the Sower को english में ट्रांसलेट किया गया था और ट्रांसलेट किया था Toru Dutt ने। बात आ रही है समझ में? पोएट थे Victor Hugo और ट्रांसलेटर कौन थी? ट्रांसलेटर थी Toru Dutt. ओरिजिनल पोएम का नाम आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, ये फ्रेंच नाम है, पता नहीं इसकी प्रोनाउंसिएशन क्या होगी। बहरहाल इसको ट्रांसलेट करके इसका नाम रखा गया था the Sower. Toru Dutt के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ये एक बंगाली पोएट थी और इन्हें फर्स्ट इंडियन पोएटेस माना जाता है जिन्होंने english और फ्रेंच लैंग्वेज में वर्सेस को ट्रांसलेट करना शुरू किया था। इन्हें english और फ्रेंच दोनों लैंग्वेजेस बहुत अच्छे से आती थीं और इसी वजह से ये इस पोएम को भी इतना अच्छी तरह से ट्रांसलेट कर पाईं। शायद आपको जानकर ये हैरानी हो, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Toru Dutt की डेथ 21 इयर्स की एज में हो गई थी। जी हाँ, सिर्फ 21 साल की कम उम्र में ही इनकी डेथ हो गई थी और 21 साल की उम्र तक इन्होंने बहुत सी फेमस पोएम्स को भी लिख दिया था और literature की दुनिया में काफ़ी फेमस हो गई थीं। नॉवल को भी लिखा था इन्होंने, ट्रांसलेटर भी बन गई थीं और मैंने अपने चैनल के ऊपर भी इनकी बहुत सी फेमस पोएम्स को भी अपलोड कर रखा है। तो चलिए आज की पोएम को शुरू करते हैं, the Sower, और बहुत ही आसान लैंग्वेज में आपको समझाता हूँ। Sitting in a porchway cool fades the ruddy sunlight fast. Poet कहते हैं कि एक दिन मैं अपने घर के एंट्रेंस पर बैठा हुआ था। पॉर्चवे का मतलब क्या होता है? पॉर्चवे का मतलब होता है घर का बरामदा, जो घर का एंट्रेंस होता है ना, तो वहाँ पर पोएट बैठे हुए थे और सूरज को डूबता हुआ देख रहे थे। रडी का मतलब यहाँ पर है लाल सूरज की रोशनी। देखो जब सूरज ढल रहा होता है ना तो आसमान में एक ऑरेंज कलर आ जाता है, तो ये रडी उसी ऑरेंज कलर को बयां कर रहा है। तो पोएट कहते हैं कि ये लाल रंग बड़ी तेज़ी से गायब होता जा रहा है, मतलब जो, अ, शाम है वो बड़ी तेज़ी से जा रही है और रात आ रही है। Twilight hastens on to rule, working hours are well nigh past. Twilight का मतलब यहाँ पर है इवनिंग से, शाम से। तो पोएट कहते हैं कि शाम शुरू हो गई है, धीरे धीरे रोशनी ख़त्म हो रही है और पूरी जगह पर धीरे धीरे अंधेरा छा रहा है। Shadows shoot across the lands. अब पूरे ग्राउंड पर सिर्फ शैडो फैल गई थी, मतलब अंधेरा हो गया था। But one sower lingers still, old in rags, he patient stands. लेकिन इस अंधेरे में मैंने एक बूढ़े किसान को देखा। Sower का मतलब होता है जो बीज बोने वाला होता है, मतलब जो फार्मर होता है। तो कहते हैं कि मैंने इस अंधेरे में एक किसान को देखा। इतना अंधेरा होने के बाद भी वो वहीं खेतों में खड़ा हुआ था। उसकी उम्र बहुत बूढ़ी थी और उसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे थे।
और बड़े सब्र के साथ वो वहाँ पर खड़ा हुआ था। ठीक है, तो एक किसान को पोएट देख रहे हैं जो अंधेरे में खड़ा हुआ है, उसके कपड़े बड़े ख़राब हैं, फटे पुराने कपड़े हैं और उसकी उम्र बहुत ज़्यादा है, बूढ़ा किसान है। Looking on I feel a thrill, और उस बूढ़े किसान को इतने अंधेरे में खड़ा देखकर मैं बड़ा एक्साइटेड हो गया, मेरे अंदर बड़ा जोश आ गया। जब आप किसी मेहनती इंसान को देखते हो ना तो आपको अंदर से जोश आता है कि यार ये देखो कितना कमाल का इंसान है, कितनी मेहनत कर रहा है, आपके अंदर भी जुनून आता है। तो पोएट भी यही कह रहे हैं कि उसको देख कर ना मुझे बड़ी एक्साइटमेंट हुई। Black and high his silhouette dominates the furrows deep. Silhouette का मतलब क्या होता है? सिलॉइट का मतलब यहाँ पर है किसान की परछाई से। ठीक है, ग्राउंड पर जो किसान की शेडो पड़ रही है उसको कहा गया है सिलॉइट। तो इन लाइंस में पोएट कहते हैं कि फार्मर की शेडो बहुत डार्क थी, बहुत बड़ी थी और जैसे जैसे रात आ रही थी वैसे वैसे उसकी शेडो भी बड़ी होती जा रही थी। फरोज़ का मतलब पता है क्या होता है? देखो अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, ये जो गहरी गहरी लाइंस बनी हुई हैं, गड्ढा बना हुआ है, इसको कहते हैं फरोज़। यहाँ पर बीज को डाला जाता है, खेती बाड़ी करी जाती है यहाँ पर। तो कहते हैं कि उस किसान की शेडो उन गहरे फरोज़ पर पड़ रही थी। Now to sow the task is set, soon shall come a time to reap. अब पोएट फार्मर को खड़ा हुआ देख रहा है और वो एक परसेप्शन अपने माइंड में बनाता है। वो कहता है कि शायद ये फार्मर खड़ा हुआ सोच रहा है कि मुझे बीज को बोना चाहिए ताकि मेरी फसल तैयार हो जाए और मैं उसे काट सकूं। पोएट एक अंदाज़ा लगा रहा है कि शायद फार्मर खड़ा हुआ खेत में यही सोच रहा है कि मैं यहाँ पर अपनी फ़सल लगाऊं और फिर उस फसल को काट सकूं। देखो इन लाइंस में पोएट बताना चाह रहे हैं कि एक किसान कितना मेहनती होता है। बेचारा बूढ़ा हो गया है, हाथ पैरों में इतनी ताकत नहीं बची, कोई फैसिलिटी नहीं है उसके पास, फटे पुराने कपड़े पहन रखे हैं, रात का टाइम हो गया है और इस अंधेरे में इस टाइम भी वो बीज बोने का सोच रहा है ताकि उसकी फ़सल फ्यूचर में तैयार हो सके और वो उसे काट सके। ये होती है डेडिकेशन। जितने भी नौजवान लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, मेहनत से घबराते हैं, उन लोगों को किसान से सीखना चाहिए। कितना मेहनती होता है किसान और कितना हौसला है इसके अंदर। ये पोएम हमें सिखा रही है कि हमें ज़िंदगी में कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए। इस उम्र में भी उस किसान ने गिव अप नहीं किया और हिम्मत को नहीं हारा। Marches he along the plain to and fro and scatters wide from his hands the precious grain. Marches का मतलब यहाँ पर है कि वो किसान चल रहा है, वॉक कर रहा है। टू एंड फ्रो का मतलब यहाँ पर है कि एक जगह से दूसरी जगह।
From one end to the other. Along the plain का मतलब है खेत। तो इन लाइंस का क्या मतलब हुआ? इन लाइंस का मतलब ये है कि वो किसान एक जगह से दूसरी जगह पर चल रहा है, वॉक कर रहा है और अपने खेत में घूम रहा है, खेत में चक्कर लगा रहा है और अपने हाथों से बीज को फैला रहा है, बीज को डाल रहा है ज़मीन के ऊपर। ये बीज बहुत कीमती था क्योंकि इन्हीं बीजों से फसल तैयार होगी और वो फसल किसान को पैसा देगी, तो ये बीज बहुत ही प्रीशियस है। Moody I to see him stride. Poet कहता है कि मैं बहुत मूडी हो गया था उस किसान को देखकर। जब मैंने देखा कि इस उम्र में भी ये इतनी मेहनत कर रहा है तो उसका स्ट्रगल देखकर मैं बड़ा उदास हो गया, बड़ी सैड फील करने लगा। Darkness deepens, gone the light. और बहुत जल्द शाम पूरी तरह से चली गई और रात का काला अंधेरा छा गया, काली रात आ गई। Now his gestures to mine eyes are august. Poet कहता है कि अंधेरा इतना ज़्यादा हो गया था कि मुझे उस किसान के गेस्चर्स, उसके हाव भाव ठीक से दिखाई नहीं दे रहे थे। अब मुझे नहीं पता था कि वो किसान क्या कर रहा है क्योंकि अंधेरा इतना ज़्यादा हो गया था। थोड़ी देर पहले तो थोड़ा बहुत उजाला था जिसकी वजह से किसान मुझे दिखाई दे रहा था आसानी से और मैं देख पा रहा था कि वो क्या कर रहा है। लेकिन अब क्योंकि अंधेरा इतना ज़्यादा हो गया है, सब जगह अंधेरा हो गया, तो अब मुझे नहीं पता कि वो क्या कर रहा है। And strange his height seems to touch the starry skies. Poet कहता है कि वो किसान इतना महान है, इतना मेहनती है, इतना बढ़िया इंसान है कि उसकी हाइट आसमान को जाकर लग रही है। मतलब उसकी तारीफ़ कर रहा है, आखिर की लाइंस में उसकी तारीफ़ कर रहा है और कह रहा है कि अंधेरा होने की वजह से वो गायब हो गया है, लेकिन वो इंसान बहुत ही बढ़िया है। दोस्तों पोएम तो यहाँ पर ख़त्म हो गई है, लेकिन अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड क्लास 11 के स्टूडेंट हो तो आपका english का सिलेबस मैंने कवर कर दिया है। बहुत ही आसान लैंग्वेज में आपको सारे चैप्टर्स पढ़ाए हैं। अभी जो आपकी स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट आ रही है, इस प्लेलिस्ट पर क्लिक कर कर आपको सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।